Hello friends, welcome to my channel beauty and hairstyles. आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए क्लास थर्ड, जिसमें हम Bleach और Dtan के बारे में नॉलेज लेंगे। Bleach क्या होती है और Dtan क्या होती है, इसमें क्या फ़र्क होता है, हम Bleach की जगह Dtan कर सकते हैं या Dtan की जगह Bleach कर सकते हैं, इन्हें अप्लाई कैसे करना है। देखिए, जो प्रैक्टिकल क्लासेस हैं वो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं। तो मैं आज आपको Bleach और Dtan की कंप्लीट नॉलेज दूंगी। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं, ये है हमारे पास Bleach And Dtan. Bleach जब आप मार्केट में ख़रीदते हैं तो आपको दो प्रोडक्ट मिलते हैं। दो प्रोडक्ट जिसमें आपको मिलता है एक तो Bleach cream plus activator, activator मिलता है, दो चीज़ें मिलती हैं। Dtan भी दो फॉर्म में, एक तो इसका पूरा फेशियल आता है, या तो आप इसका पूरा फेशियल परचेज करो। इसके अलावा एक Dtan की क्रीम आती है, क्रीम प्रोडक्ट होता है वो, उसे पैक भी बोल सकते हो आप, या तो वो परचेज करो। इसमें सिंगल प्रोडक्ट होता है, इसमें कोई एक्टिवेटर नहीं होता। बहुत सारे क्वेश्चंस जो होते हैं, बहुत सारे जो मुझसे, बहुत सारे मेरे कस्टमर्स भी बहुत बहुत ज़्यादा पूछते हैं ये चीज़ें कि Bleach और Dtan में क्या फ़र्क है, कौन सी सही है, कौन सी करानी चाहिए, तो बहुत ही ज़्यादा क्वेरी होती है। तो मैं आज ये सारी जो आपकी क्वेरी हैं ये सॉल्व करूँगी और इसकी कंप्लीट नॉलेज दूँगी। ये है हमारी क्लास थर्ड। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं Bleach की। मैंने कहा है कि Bleach जब आप खरीदते हैं आपको दो चीज़ें आपको उसमें मिलती हैं, एक तो bleach cream and second activator. अगर मैं इसके बारे में आपको बताऊं तो आप कोई भी मार्केट में Bleach मान लीजिए परचेज़ करने जा रहे हैं, बाय करनी है आपको। सपोज़ मैं आपको एक डेमो देती हूँ, this one, ये मेरे पास एक Bleach है, सिर्फ Bleach है, डायमंड की है, अरोमा डायमंड की। अगर मैं इसे ओपन करती हूँ तो इसमें आपको दो प्रोडक्ट मिलते हैं। एक तो आपको मिलेगा एक्टिवेटर। एक्टिवेटर इस तरह की जो बॉटल में होता है, लंबी सी बॉटल होती है, उसमें आपको होता है एक्टिवेटर। और दूसरा आपके एक इस तरह की ये पैक होता है, इसमें होती है आपकी क्रीम, Bleach क्रीम। तो आपको और साथ में एक छोटा सा स्पैचुला सा मिलता है जो कि मिक्सिंग के लिए या क्रीम वगैरह निकालने के लिए आप यूज़ करते हैं। यानी कि प्रोडक्ट दो होते हैं इसमें। अब आपको क्या करना होता है, जैसे कि ये तो मैंने छोटा सा डेमो दिया है, ये बड़े बड़े बॉक्सेस में भी अवेलेबल होती है। कैसे, मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे कि ये है एक्टिवेटर, क्योंकि हम पार्लर में हम छोटे-छोटे बॉक्सेस के साथ काम नहीं करते हैं। तो अगर आपको पार्लर रन भी करना है तो आप बड़े बॉक्सेस के साथ ही काम। और ये है उसकी Bleach क्रीम जो कि वन के जी के पैक में है। अब हमें क्या करना होता है, क्रीम और एक्टिवेटर को ऐड करना होता है। एक्टिवेटर थोड़ा कम क्वांटिटी में डलता है, डिपेंड करता है कि हम आ, कितना आ, जो कितने टाइम बाद आ, जो है Bleach करा रहे हैं। अगर Bleach आप रेगुलरली कुछ कुछ टाइम बाद कराते रहते हैं तो एक्टिवेटर कम क्वांटिटी में डालें। अगर आप Bleach थोड़ा जल्दी जल्दी कराते हैं तब भी कम रखें। अगर आप थोड़ा टाइम के बाद यानी कि काफ़ी लंबे टाइम बाद कराते हैं तो थोड़ा सा एक्टिवेटर ज़्यादा, लेकिन एक्टिवेटर ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ज़रा सा, ठीक है ना। इसकी क्वांटिटी हम थोड़ी सी कम ज़्यादा कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं डाल सकते। इससे आपको ये फेस पे बर्निंग वगैरह, बर्निंग, इचिंग या छोटे छोटे से दाने की प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। अब सेकंड थिंग कि Bleach करती क्या है। Bleach आपके फेस पे जो हेयर्स होते हैं ना आपके फेस पे, जैसे कि यहाँ पे कुछ हेयर्स होते हैं, यहाँ पे ये वाले जो हेयर्स होते हैं, इन्हें ब्राउन कर देती है, जिसकी वजह से आपको अपना फेस काफ़ी क्लीन लगता है, क्योंकि आपके सारे हेयर्स जो हैं ये ब्राउन हो जाते हैं। तो ये होती है Bleach. Bleach में दो चीज़ें होती है, Bleach क्रीम और एक्टिवेटर, जिसे आपकी डालना पड़ता है, इसको मिक्स करते हैं और फिर इसे अप्लाई करते हैं। अप्लाई करने के बाद इसे कम से कम 10 टू 15 मिनट्स के लिए आपको अपने फेस पे लेफ्ट करना होता है। फिर आपको इसकी चेकिंग करनी होती है इस साइड से कि आपके हेयर्स जो हैं वो ब्राउन हुए हैं या नहीं हुए हैं। अगर ब्राउन हो जाते हैं तो आप उसे रिमूव कर दें, यानी कि थोड़ा सा मसाज करके उसे रिमूव कर देते हैं। सेकंड होते हैं हमारी Dtan. देखिए Dtan क्या होती है, Dtan जो होती है वो होती है हमारे, जैसे ये मैं Dtan के पाउच हैं, ये Dtan टैन रिमूवल पाउच है, जैसे इसका नाम है Dtan, तो सन से जो टैनिंग होती है, सन की रेज की वजह से जो हमारे फेस पे टैनिंग होती है, उसे रिमूव करने के लिए हम Dtan यूज़ करते हैं। अब Dtan में सिर्फ जैसे कि ये मेरे पास है टैन रिमूवल क्रीम, तो इसमें इस तरह के पाउच है ये, ये जो है हमारे पास बॉक्सेस में भी आती है। और ये जो पाउच है हमारे पास near about two to three time ये यूज़ हो जाता है एक पाउच।
और इसमें हमें कोई भी एक्टिवेटर या कोई भी और चीज़ ऐड नहीं करनी होती है। ये सिर्फ सिंगल क्रीम होती है, आप उसको फेस पे क्लीन करके इसे अप्लाई करना होता है। इसको 15 मिनट्स के लेफ्ट कीजिए और फिर उससे पानी के साथ थोड़ी सी मसाज कीजिए 5 मिनट्स और उसे रिमूव कर दीजिए। ये होती है आपकी dtan. Bleach आपके हेयर्स, यानी कि जो हमारे आपके फेस के हेयर्स होते हैं उन्हें ब्राउन करती है, लेकिन dtan उन्हें ब्राउन नहीं करती है। dtan उन हेयर्स को ब्राउन नहीं करेगी। dtan सिर्फ टैन को रिमूव करेगी जो सन से होती है। और ऐसे ही Bleach आपकी टैन को रिमूव नहीं करती, आपके हेयर्स को लाइट कर देती है, उसके कलर को लाइट कर देती है, जिसकी वजह से आपको अपना फेस क्लीन लगता है। जबकि dtan क्या करती है, dtan आपके फेस की जो कंप्लीट टैनिंग है उसे निकालती है। और साथ ही साथ इसमें एक और चीज़ है कि मुझसे कहीं पूछते हैं कि अगर हम एक्टिवेटर को dtan क्रीम में मिक्स करके लगा लें तो, देखिए ऐसी गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। आप एक्टिवेटर और dtan को कभी भी मिक्स मत कीजिएगा। dtan का अपना काम होता है, एक्टिवेटर का अपना काम होता है, Bleach अलग चीज़ होती है, dtan अलग चीज़ होती है, दोनों अलग अलग चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट, अगर हमें Bleach करनी होती है तो Bleach हम करते हैं, जैसे कि हमने सबसे पहले अपना जो फेशियल करने से अपने फेस को क्लीन कर लिया क्लींजिंग मिल्क से, फिर हम Bleach करते हैं, फिर हम नेक्स्ट स्टेप फॉलो करते हैं। कई पर्सन्स ऐसे होते हैं जो Bleach पहले भी यानी क्लींजिंग मिल्क से पहले कर लेते हैं फेस को क्लीन करके। ये आपकी विश होती है। मैं पहले क्लींजिंग मिल्क करती हूँ, then bleach करती हूँ और देन स्क्रब, क्योंकि क्लींजिंग मिल्क डस्ट निकाल देता है, तो फर्स्ट स्टेप डस्ट निकालने का ही होता है। लेकिन कई पर्सन्स ऐसे होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ यानी Bleach ही करते हैं, फेशियल नहीं करते। जो सिर्फ Bleach करते हैं उनके फेस पे बहुत ज़्यादा हार्म होता है इस चीज़ का, तो या तो फेशियल के साथ करवाओ, अलग-अलग नहीं करानी चाहिए ये दोनों चीज़ें। सेकंड कि Bleach और dtan में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। आपको रिक्वायरमेंट क्या है, आपको अपने फेस के हेयर्स को हाइड करना है यानी उनको लाइट करना है, या फिर अपने फेस के टैन को रिमूव करना है, दोनों अलग चीज़ें हैं। दूसरी एक और चीज़ है कि क्या हम पहले Bleach कर लें और फिर हम dtan कर लें, ऐसा ही मत कीजिएगा, क्योंकि जो dtan की क्रीम जो हम लगाते हैं उससे भी थोड़ी ईचिंग होती है और Bleach से भी हमें थोड़ी ईचिंग होती है। जब हम Bleach का प्रोसेस करते हैं उसमें भी हमें थोड़ी ईचिंग होती है। तो ईचिंग के ऊपर यानी कि एक आप प्रोडक्ट लगाए जिससे आपको थोड़ी ईचिंग हो रही है और उसके बाद आपने फिर दूसरा प्रोडक्ट, तो आपके फेस पे जो है थोड़े प्रॉब्लम होने के चांसेस रहते हैं। थोड़े दिनों के गैप के बाद आप ये कर सकते हैं। बहुत से पर्सन्स ऐसे होते हैं जिनको Bleach सूट नहीं करती, तो उन्हें Bleach नहीं करनी चाहिए। उसकी आ, जो इनको Bleach, किन पर्सन्स को Bleach सूट नहीं करती वो भी मैं बताती हूँ। जैसे कि मैं, मुझे Bleach बहुत कम सूट करती है और आ, मैं क्या करती हूँ कि Bleach वैसे तो मैं बहुत कम करती हूँ, बहुत ज़्यादा कम, और अगर करती भी हूँ तो मुझे क्या होता है, कभी कभी इचिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, मेरे फेस पे रेडनेस हो जाती है, दाने हो जाते हैं, तो ये ऐसी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती हैं। अगर आपके फेस पे ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप बर्फ़ लेके, बर्फ़ के अपने फेस पे मसाज करें। ऐसा करने से आपको इचिंग, रेडनेस की प्रॉब्लम से राहत मिलेगी। तो ये हमारे पास Bleach और Dtan है। इसकी कंप्लीट प्रैक्टिकल क्लासेस Dtan की भी और Bleach की भी प्रैक्टिकल क्लासेस ऑलरेडी मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं कि कैसे यूज़ करनी है। Bleach की भी बहुत सारी क्लासेस है, Bleach Dtan की काफ़ी क्लासेस हैं। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा आज का टॉपिक जो था Bleach और Dtan. तो ये हमारी क्लास थर्ड थी। तो thank you video देखने के लिए। नेक्स्ट क्लास में आपको मेकअप के ब्रशेज़ के बारे में बताऊंगी कि मेकअप के ब्रशेज़ कौन-कौन से होते हैं। तो thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair styles मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you, good bye.